Welcome to my YouTube channel. So student, in this video we are going to discuss remaining important questions for board exam. तो स्टूडेंट ये हमारा Part 2 है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिमेनिंग जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो आगे के क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हम क्वेश्चन वन के सारे पार्ट को डिस्कस कर चुके हैं। तो आप जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और क्वेश्चंस को, कौन-कौन से क्वेश्चन जो हैं वो आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, किस किस टाइप के और क्वेश्चंस आते हैं। तो फर्स्ट के जितने भी पार्ट आते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन के जितने भी पार्ट आते हैं वो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिए थे। इस वीडियो में हम सेकंड क्वेश्चन के जितने भी पार्ट आते हैं उनको डिस्कस करेंगे, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, उनके कौन कौन से पार्ट होते हैं, किस टाइप से उनको attempt करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। फिर वही बोलूँगा कि वीडियो काट काट के मत देखिएगा, वरना आपको वीडियो समझ में नहीं आएगा, कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। पूरा पेशेंस रखिए, ठीक है। आप लोग बहुत जल्दबाजी में रहते हैं कि समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग जल्दबाजी में ना रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। थोड़ा टाइम दे दीजिए, आधे एक घंटे का टाइम आप निकाल ही सकते हैं। इस टाइम तो वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है, आपको बिल्कुल फ्री हैं आप लोग, आराम से आप टाइम दीजिए। एक घंटे का टाइम अगर आप नहीं दे सकते स्टडी के लिए तो किस तरीके से आप अपने स्कोर करेंगे, ठीक है। ये मत सोचिए बोर होकर आप चले जा रहे हैं एक घंटे में, आप वीडियो को नहीं देख पा रहे हैं। तो वीडियो को ज़रा देखिए, शांति से देखिए वीडियो को और समझने की कोशिश करना। एक बार समझ नहीं आता दोबारा से देखिए उसको, ठीक है। थोड़ा एक घंटे का या दो घंटे का टाइम तो आपको स्टडी के लिए देना ही पड़ेगा, जिससे कि आप अच्छे से स्कोर कर पाएँ मार्क्स अपने, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम देखते हैं, चलिए क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू के ए पार्ट को देखते हैं। तो इसमें क्वेश्चन आया हुआ है हमारा, which function out of the following can be considered as a overloaded function. तो इसमें आपको देख के यहाँ पे कुछ फंक्शंस दे रखे हैं, फंक्शन 1 2 3 4 5 6, मतलब ये सारे फंक्शन दे रखे हैं। तो इनमें से बताना है कौन-कौन से जो है वो ओवरलोडेड फंक्शन कंसिडर्ड हो सकते हैं। अब ओवरलोडिंग क्या होती है, ओवरलोडिंग मैं ऑलरेडी आपको लोगों को एक्सप्लेन कर चुका हूँ बहुत अच्छे से, फिर भी मैं बता देता हूँ। ओवरलोडिंग का मतलब क्या होता है, जब एक ही नाम के फंक्शंस आपके रिपीट हो रहे हो बार बार, मतलब सेम नेम के फंक्शंस रिपीट हो रहे हो हमारे बार बार, बट उनके जो पैरामीटर्स हों वो डिफरेंट हों, तो उसको हम, तो उसको बोलते हैं हम ओवरलोडिंग, ठीक है। तो फंक्शन ओवरलोडिंग भी बोलते हैं इस चीज़ को। तो चलिए समझते हैं इसमें कौन-कौन से हमारे फंक्शन ओवरलोडेड हो सकते हैं। तो चलिए फंक्शंस को देखते हैं, फंक्शन वन को देखते हैं। फंक-, तो फंक्शन वन चेक करते हैं। तो फंक्शन वन में देखिए क्या है हमारा, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है करेक्टर टाइप का, सेकंड आर्ग्यूमेंट इंटीजर टाइप का, ठीक है। और ये है इस टाइप का कोई भी हमारे में आर्ग्यूमेंट पास नहीं हो रहा, तो ये हमारा एज अ ओवरलोडेड फंक्शन हो जाएगा। सेकंड वाले में देख तो यहाँ पे इंटीजर टाइप का आर्ग्यूमेंट है पहले और बाद में करेक्टर टाइप का आर्ग्यूमेंट है, तो यहाँ पे ऑर्डर चेंज हो गया है, तो ऑर्डर चेंज हो जाता है तो ये भी आपका ओवरलोडेड फंक्शन बन जाएगा, ठीक है। मतलब क्या है, सेम नहीं होने चाहिए, मतलब यहाँ पे करेक्टर है तो यहाँ पे भी करेक्टर नहीं होना चाहिए, सेम होगा तो आपको ओवरलोडेड फंक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑर्डर चेंज कर दिया, यहाँ पे इंटीजर आ गया पहले और बाद में करेक्टर आ रहा है, तो ये हमारा ओवरलोडेड फंक्शन बन जाएगा। तो देखिए फंक्शन थ्री को देखते हैं। फंक्शन थ्री में क्या है, डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट है, मतलब जिसकी वैल्यू टेन है। अब हम इसको हम एज अ ओवरलोडेड फंक्शन नहीं ले सकते, क्योंकि ये, क्योंकि ये जो फंक्शन है ये विद आर्ग्यूमेंट भी वर्क कर सकता है और विदाउट आर्ग्यूमेंट भी वर्क करेगा। मतलब जरूरी नहीं है यहाँ पे आर्ग्यूमेंट पास किया जाए, ये तो ये जो फंक्शन है ये विद आर्ग्यूमेंट भी वर्क कर सकता है, विदाउट आर्ग्यूमेंट भी वर्क कर सकता है। तो इसलिए इसको हम एज अ ओवरलोडेड फंक्शन लेंगे। तो इसको एज अ ओवरलोडेड फंक्शन क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि अगर, अगर हम इस वाले फंक्शन को एज अ ओवरलोडेड फंक्शन लेंगे तो ये क्लैश करेगा फंक्शन फोर और फंक्शन फाइव के साथ में, क्यों, क्योंकि ये जो फंक्शन है विदाउट आर्ग्यूमेंट है तो इसके साथ में क्लैश कर जाएगा। अगर विदाउट आर्ग्यूमेंट वर्क करता है ये तो, और विद आर्ग्यूमेंट वर्क करता है तो ये वाले के साथ में क्लैश हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे इंट पी मतलब क्या है, एक ही आर्ग्यूमेंट है, और यहाँ पे इंट ए यहाँ पे भी एक आर्ग्यूमेंट है, मतलब तो मतलब दोनों के सेम फीचर हो रहे हैं, मतलब इसका फीचर और इसका फीचर बिल्कुल सेम है मतलब।
ठीक है, तो इसका फीचर और इसका फीचर सेम है, मतलब एक ही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे है और एक ही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे है, ठीक है, और बिना आर्ग्यूमेंट के भी वर्क कर सकता तो इसका साथ क्लैश हो जाएगा, तो इसीलिए इसको एज अ ओवरलोडेड फंक्शन हम नहीं मानेंगे, ठीक है। तो इसको कट कर देते हैं इस ऑप्शन को, ये हमारा एज अ ओवरलोडेड फंक्शन नहीं होगा, क्योंकि इसका रीजन भी अब मांगा गया है आपसे। देखिए ऑल्सो राइट द रीजन, तो आप रीजन लिख देंगे if we will select this function as an overloaded function it will clash with the function four and five, ठीक है, तो इसलिए हम इसको नहीं ले रहे हैं, ठीक है, तो आप इसको इस तरीके से लिख देंगे। तो बात करते हैं फंक्शन फोर की। फंक्शन फोर हमारा एज अ ओवरलोड फंक्शन बन जाएगा क्योंकि इसमें कोई आर्गुमेंट नहीं है, तो ये हमारा एज अ ओवरलोड फंक्शन हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं फंक्शन फाइव की, तो ये भी हमारा एज अ ओवरलोडेड फंक्शन बन जाएगा। क्यों बन जाएगा? क्योंकि इसमें एक ही आर्गुमेंट है और इस वाले को फंक्शन थ्री को हम ऑलरेडी हटा चुके हैं क्योंकि इसको हमने as a as a overloaded function हमने इसको नहीं लिया है, तो ये हमारा ये वाला भी ओवरलोडेड फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों फंक्शन हो जाएंगे, ठीक है, ये दो फंक्शन ओवरलोडेड फंक्शन हो रहे हैं, इसलिए हमने इस वाले को नहीं लिया था क्योंकि इसकी वजह से ये दोनों फंक्शन ओवरलोडेड फंक्शन नहीं होते, तो इस वाले को हमने कट कर दिया, ठीक है, इस वाले को एज अ ओवरलोडेड फंक्शन हमने चूज नहीं किया है, तो ये हमारा ओवरलोड फंक्शन हो जाएगा और ये भी हमारा ओवरलोडेड फंक्शन हो जाएगा। अब बात करते हैं फंक्शन सिक्स की, तो फंक्शन सिक्स भी हमारा ओवरलोडेड फंक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर इसको हम ओवरलोडेड फंक्शन मांगते हैं तो ये क्लैश करेगा इस वाले फंक्शन फाइव के साथ में, क्योंकि फंक्शन फाइव में भी आपका एक आर्ग्यूमेंट है और यहाँ पे भी एक आर्ग्यूमेंट है। इस चीज़ से फर्क नहीं पड़ता कि आप कॉल बाय वैल्यू ले रहे हैं, कॉल बाय रेफरेंस ले रहे हैं, ठीक है। तो इन दोनों की फीचर एक तरीके से सेम ही है, मतलब इंटीजर टाइप का ए है और इंटीजर टाइप का के है, तो मतलब एक ही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे, एक ही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे, तो इन दोनों के फीचर एक तरीके से सेम ही हो जा रहे हैं, तो इसलिए इस वाले को भी हम as an as an overloaded function नहीं लेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन टू थ्री नहीं होगा, फोर फाइव, ठीक है। और आप तो आप चाहो फाइव को लेकर सिक्स लिख सकते हो, तो हो जाएगा आपका वन टू फोर सिक्स, ठीक है, फाइव नहीं होगा, मतलब दोनों में से एक ही रहेगा, या फाइव रहेगा या फिर सिक्स रहेगा, ठीक है। तो ये होगा हमारा वन टू फोर फाइव। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे बोला गया observe the following C plus plus code and answer the question one and second. तो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन दे रखे हैं, इस कोड को ऑब्जर्व करके इन क्वेश्चन के आपको आंसर देने हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है हमारा, which object oriented programming feature is illustrated by the definition of class first and second. मतलब क्लास फर्स्ट और सेकंड में कौन सा ऊप्स का कॉन्सेप्ट इंप्लीमेंट हो रहा है। तो देखिए क्लास फर्स्ट है हमारी यहाँ पे और क्लास सेकंड है, तो सेकंड में आप यहाँ पे देखेंगे, इस चीज़ में इस लाइन में देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सेकंड क्लास में फर्स्ट क्लास इनहेरिट हो रही है, तो हमारा कौन सा ऊप्स का कॉन्सेप्ट हो रहा है, इनहेरिटेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा इनहेरिटेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो जाएगा हमारा इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोला गया है, write the statement one and second to execute member function one and member function two respectively using the object S. Object S की हेल्प से आपको क्या करना है, member function one, member function one कहाँ है, देखिए हमारा मेंबर फंक्शन वन ये है डिस्प्ले, और मेंबर फंक्शन टू कहाँ है, मेंबर फंक्शन टू ये है हमारा डिस्प्ले, ठीक है। तो दोनों ही हमारे मेंबर फंक्शन जो है वो डिस्प्ले के नाम से ही है, और बोला गया है ऑब्जेक्ट एस की हेल्प से इनको एग्जीक्यूट करवाना है। तो ऑब्जेक्ट एस जो है वो कौन सी क्लास का है, क्लास सेकंड का है ये ऑब्जेक्ट एस जो है वो क्लास सेकंड का ऑब्जेक्ट है। तो अब क्या होगा यहाँ पे, जब क्लास सेकंड के ऑब्जेक्ट से आप इसको एक्सेस करेंगे, अगर आप देते हैं डायरेक्टली इस तरीके से, देखिए आप लिखते हैं एस डॉट डिस्प्ले, डिस्प्ले अगर आप लिखते हैं इस तरीके से तो क्या होगा इस सिचुएशन में, सिर्फ और सिर्फ ये कंसिडर करेगा सेकंड क्लास के मेंबर फंक्शन को। तो इसलिए हमें क्या करना होगा, अगर हमें फर्स्ट क्लास के मेंबर फंक्शन को भी एग्जीक्यूट करवाना है तो हमें किस तरीके से स्टेटमेंट लिखना होगा वो देखते हैं। तो चलिए इसका आंसर होगा क्या, देखिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या होगा। तो पहले एक्सेस करते हैं मेंबर फंक्शन वन को। तो मेंबर फंक्शन वन को एक्सेस करने के लिए क्या होगा हमारा कोड, यहाँ पे हम तो हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट का नाम, फिर लगाएंगे डॉट, और हम यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट क्लास का नाम, क्योंकि फर्स्ट क्लास के मेंबर फंक्शन को हमें यहाँ पे लिखना है। तो हम लिखेंगे फर्स्ट, फर्स्ट कैपिटल में, तो हम कैपिटल में ही लिखेंगे, जैसा दे रखा होता है एग्जाम में वैसे ही लिखते हैं। तो फर्स्ट लिख दिया हमने, और उसके बाद में लगाएंगे रेजोल्यूशन ऑपरेटर, ठीक है। तो यहाँ पे रेजोल्यूशन ऑपरेटर लगाएंगे हम, क्योंकि हमें इस क्लास के मेंबर फंक्शन को एक्सेस करना है। फिर देंगे इस क्लास के मेंबर फंक्शन का नाम, तो फंक्शन का नाम है डिस्प्ले, डिस्प्ले, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट बन जाएगा। तो ये स्टेटमेंट वन हमारा बन जाएगा, ठीक है। स्टेटमेंट वन में हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं सेकंड वाले मेंबर फंक्शन को एक्सेस करना है तो क्या करेंगे हम, तो सेकंड वाले के लिए बहुत ईजी है। सेकंड वाले के लिए आपको क्या करना होगा, डायरेक्टली ऑब्जेक्ट की हेल्प से ऐसे ही लिख देंगे आप, ठीक है। तो हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट का नाम, देखिए यहाँ लिखेंगे ऑब्जेक्ट का नाम डॉट, और हम देंगे फंक्शन का नाम डिस्प्ले, ठीक है। तो ये हमारा एग्जीक्यूट हो जाएगा मेंबर फंक्शन टू। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमने किया। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कौन सा ऊप्स का कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई हो रहा है, तो वो हमने देख के यहाँ बता दिया, क्योंकि फर्स्ट क्लास में सेकंड क्लास इनहेरिट हो रही थी तो इनहेरिटेंस हो गया। और सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू को, ये जो स्टेटमेंट वन है स्टेटमेंट टू है, इनको फिल करना था आपको। और बोला गया था आपको मेंबर फंक्शन वन और टू को एग्जीक्यूट करना with the help of object S, और ऑब्जेक्ट एक्स जो था हमारा क्लास टू का था, ठीक है, क्लास सेकंड का था। तो क्लास सेकंड के ऑब्जेक्ट से हमें एक्सेस करने के लिए क्या करना, क्या करना पड़ा, हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट का नाम फिर डॉट लगा के फिर क्लास का नाम लिखना पड़ा, क्योंकि फर्स्ट क्लास का एक्सेस करने के लिए हमें क्लास का नाम भी देना पड़ा। फिर रेजोल्यूशन ऑपरेटर लगाया हमने और फिर फंक्शन का नाम दिया, क्योंकि अगर डायरेक्टली हम ऐसे लिखते इसको तो ये सिर्फ और सिर्फ सेकंड क्लास के मेंबर फंक्शन को कंसिडर करता, ठीक है। और सेकंड क्लास के लिए हमने डायरेक्टली इस तरीके से लिख दिया है। तो ये होगा क्वेश्चन नंबर टू का बी पार्ट। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा टू का सी पार्ट। तो इसको देखते हैं, इस क्वेश्चन में क्या है। देखिए इस क्वेश्चन में आपको क्लास को डिफाइन करने के लिए बोला गया है, write the definition of a class container in C plus plus with the following description, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है आपको क्लास को लिखने को, क्लास का नाम आपको दे रखा है कि कंटेनर क्लास का नाम होगा और उस क्लास के डिस्क्रिप्शन ही होंगे। प्राइवेट मेंबर्स दे रखे हैं आपको, प्राइवेट मेंबर क्या होंगे, उनके डेटा मेंबर्स के नेम दे रखे हैं, उनका डेटा टाइप भी यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। और कौन कौन से पब्लिक मेंबर्स होंगे वो भी हमारा यहाँ पर दे रखा है। तो बच्चे क्या करते हैं, क्लास के क्वेश्चन को गड़बड़ कर देते हैं। क्लास का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है, इस क्वेश्चन को देख के बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ईजी है, मतलब इसको आप बहुत चुटकियों में कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, क्योंकि इस क्वेश्चन में सब कुछ गिवन होता है, आपको सारी चीज़ें दे रखी हैं इस क्वेश्चन में। आपको बोला गया है कि क्या करना है, आपको सब कुछ दे रखा है इस क्वेश्चन में, बस आपको उसको फॉलो करके क्लास में रख देना है बस। और ये देखिए क्वेश्चन जो है फोर मार्क्स का आता है, तो फोर मार्क्स का क्वेश्चन हर साल आता है ये, मतलब फिक्स्ड है, इस टाइप का क्वेश्चन एक जरूर आता है आपको क्लास को डिफाइन करने के लिए। तो ये फोर मार्क्स आपके बहुत आसानी से आ सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करना है, जो चीज़ यहाँ पे बोली गई है उसको फॉलो करते हुए आपको क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। तो हमें बोला गया है क्लास का नाम होगा कंटेनर, तो हम यहाँ लिख देते हैं क्लास का नाम कंटेनर, ठीक है। हमने क्लास का नाम लिख दिया कंटेनर, ठीक है।
तो हमने क्लास का नाम लिख दिया कंटेनर। अब इसकी बॉडी स्टार्ट कर देते हैं क्लास की, ठीक है। तो बॉडी स्टार्ट कर दी हमने। अब हमें बोला गया है प्राइवेट मेंबर्स बनाने हैं। तो प्राइवेट मेंबर्स में क्या है हमारा रेडियस, हाइट, और रेडियस हाइट को किस टाइप के होंगे, फ्लोट डेटा टाइप के। तो हम लिख देते हैं फ्लोट डेटा टाइप के हमने रेडियस और हाइट दो डेटा मेंबर बना लिए। डेटा मेंबर है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है किस तरीके से हो रहा है ये, ठीक है। और इसके बाद में बोला गया है टाइप, तो इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल बनाना है जो कि हमारा टाइप, टाइप डेटा मेंबर जो है हमारा इंटीजर टाइप का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ले लेते हैं हम टाइप, ठीक है, इंटीजर टाइप का टाइप ले लिया हमने। फिर हमें बोला गया है वॉल्यूम, जो कि फ्लोट टाइप का होगा, तो फ्लोट टाइप का वॉल्यूम डेटा मेंबर बना लेते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ हमने बना ली। और देखिए यहाँ पे मैंने प्राइवेट नहीं लिखा है, क्योंकि अगर हम नहीं लिखते हैं तो बाय डिफॉल्ट हमारा प्राइवेट होता है। आप लोग यहाँ पे एग्जाम में जब करें तो प्राइवेट लिख देना, वैसे तो प्राइवेट नहीं लिखेंगे तो भी आपके बाय डिफॉल्ट अगर आप कुछ नहीं लिखते हैं तो प्राइवेट में जाते हैं, लेकिन एग्जाम में जब करोगे आप तो फिर भी यहाँ पे प्राइवेट लिख सकते हो, जिससे कि ये क्लियर हो जाए कि यहाँ पे प्राइवेट मेंबर्स को डिफाइन करा हमने, ठीक है। अब बोला गया हमें एक मेंबर फंक्शन बनाना है जिसका नाम है कॉल वॉल्यूम, और ये भी और ये भी हमारा प्राइवेट सेक्शन के अंदर ही रहेगा इस क्लास के। तो यहाँ पे हम बना लेते हैं कॉल वॉल्यूम नाम से मेंबर फंक्शन, और इसका कुछ रिटर्न टाइप नहीं है तो हम इसको वॉइड करके लिख देंगे डायरेक्टली। तो यहाँ पे हमने वॉइड कैल वॉल्यूम लिख दिया। और आपको बोला क्या गया है, देखिए इस फंक्शन में क्या होगा, इस फंक्शन में कह रहे हैं member function to calculate the volume as per the type, मतलब अगर टाइप वन होगा तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करना, और टाइप टू होगा तो फॉर्मूला ये अप्लाई करना। मतलब जो टाइप वेरिएबल है इसकी वैल्यू अगर वन होगी तो ये फॉर्मूला लगेगा, और इसकी वैल्यू टू होगी तो ये फॉर्मूला लगेगा। तो इस फंक्शन को यहीं पे डिफाइन कर देते हैं। आप चाहो तो फंक्शन को इनसाइड क्लास भी डिफाइन कर सकते हो, आउटसाइड क्लास भी डिफाइन कर सकते हो। तो हम करेंगे इसको इनसाइड क्लास यहीं पे डिफाइन कर देते हैं। तो फंक्शन की बॉडी बना लेते हैं, और तो यहाँ पे ये कैलकुलेशन करने के लिए बोला गया है तो हम इसे कर देते हैं। तो हम लगाएंगे यहाँ पे इफ, ठीक है, टाइप की वैल्यू अगर आपकी इक्वल इक्वल वन है तो क्या हो जाए हमारा, तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो जाए, मतलब जो बोला है हमारा यहाँ पे वॉल्यूम। तो वॉल्यूम क्या हो, वॉल्यूम इक्वल आपका क्या हो जाए three point one four into radius into height, मतलब अगर वन है ये टाइप की वैल्यू तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो, और अगर टाइप की वैल्यू, ठीक है, एल्स if लगा देते हैं हम यहाँ पे, तो टाइप की वैल्यू अगर टू है तो हमारा कौन सा फॉर्मूला अप्लाई हो जाए, ये वाला अप्लाई हो जाए, ठीक है। टाइप की वैल्यू अगर टू है तो ये फॉर्मूला हमारा अप्लाई हो जाएगा। तो हम लिख देते हैं इसमें ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करके वॉल्यूम के अंदर स्टोर हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि ये फंक्शन बनाया हमने वॉल्यूम को कैलकुलेट करने के लिए ही बनाया है, ठीक है। तो जिससे कि अगर हमारी टाइप की वैल्यू वन है तो कैलकुलेट करके वॉल्यूम की वैल्यू इसके अंदर स्टोर कर देगा, इस वाले फॉर्मूला के अकॉर्डिंग कर देगा। और अगर हमारी टाइप की वैल्यू टू है तो इस वाले फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करके वैल्यू को इसके वॉल्यूम के अंदर स्टोर कर देगा। तो ये फंक्शन हमारा यहीं पे डिफाइन हो गया है। इस फंक्शन को कर देते हैं क्लोज, ठीक है। अब आपको बोला गया है पब्लिक मेंबर कौन कौन से हैं, तो पब्लिक लिख देते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। अब पब्लिक आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, पब्लिक नहीं लिखेंगे तो आपका गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट तो हमारा प्राइवेट में हो जाएंगे वरना सारे। तो देखिए पब्लिक में कौन कौन से मेंबर्स हैं, तो यहाँ पर कोई डेटा मेंबर नहीं है, सिर्फ मेंबर फंक्शंस हैं, जो कि हमारा है एक है गेट वैल्यू, ठीक है। तो गेट वैल्यू के नाम से हम मेंबर फंक्शन बना लेते हैं एक, और इसका भी कोई रिटर्न टाइप नहीं है तो हम इसको वॉइड करके बना लेंगे।
ठीक है, वॉइड गेट वैल्यू हमने ले लिया। अब इसमें क्या बोला गया है, a function to allow user to enter value of radius, height and type. मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें आपको एंटर करवानी है यूजर से, आपको रेडियस एंटर करवाना, हाइट एंटर करवानी है, टाइप एंटर करवानी है। तो मतलब इन सारी चीज़ों को हम कर देंगे यहाँ पे सिन। तो यहाँ पे करते हैं इसकी बॉडी ओपन, तो हम कर देते हैं यहाँ पे रेडियस, हाइट एंड टाइप को सिन। ठीक है, इनकी वैल्यू लेने के लिए इस फंक्शन को बनाया गया है। यहाँ पे वैल्यू बोला गया है कि आपको वैल्यू लेनी है, किस किस की लेनी है, रेडियस की, तो रेडियस ले लिया हमने, हाइट को बोला गया तो हाइट ले लिया, और टाइप को बोला गया तो टाइप ले लिया यहाँ पे। ठीक है, और देखिए क्या बोला गया है, also call function cal volume, मतलब जो कैल वॉल्यूम फंक्शन हमने बनाया है इसको यहाँ पे कॉल भी करना है, इसी के अंदर कॉल करना है। तो यहाँ पे कर देते हैं कॉल। कॉल कैसे करेंगे, कैल वॉल्यूम को लिख के बस यहाँ पे रख देंगे इस तरीके से, तो ये हमारा कॉल हो जाएगा। तो इस फंक्शन में बस इतना ही बोला गया था। इस फंक्शन को कर देते हैं क्लोज, ये फंक्शन हमारा हो गया कंप्लीट। अब बात करते हैं नेक्स्ट फंक्शन। नेक्स्ट फंक्शन बोला गया है शो ऑल, तो शो ऑल फंक्शन बना देते हैं यहाँ पे हम, शो ऑल फंक्शन बना दिया। और यहाँ पे क्या क्या चीज बोले गई है आपको डिस्प्ले करने के लिए, आपको बोला गया रेडियस डिस्प्ले कीजिए, हाइट डिस्प्ले कीजिए, टाइप डिस्प्ले कीजिए और वॉल्यूम, मतलब जो भी वॉल्यूम की वैल्यू हो उसे भी डिस्प्ले आप कर दीजिए यहाँ पे। तो हम कैसे करेंगे, देखिए इसको डिस्प्ले सिंपली हम क्या कर देंगे यहाँ पे सी आउट कर देंगे। ठीक है, सी आउट करते हैं, रेडियस को कर दिया हमने, हाइट को कर दिया, टाइप, वॉल्यूम, इन सबको कर दिया। तो बस इस फंक्शन का काम इतना ही था। इस फंक्शन में खाली हमें सी आउट ही करना था, मतलब सिर्फ इस फंक्शन का काम डिस्प्ले करने का था। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट। तो इस फंक्शन को कर देंगे क्लोज, और इसके बाद में हमारी क्लास हो चुकी है पूरी। जितना भी यहाँ पे बोला गया था उसको फॉलो करके हमने इस क्लास को पूरे को डिफाइन कर दिया। इस क्लास को कर देते हैं हम यहाँ पे फाइनली क्लोज। ठीक है, तो हमने क्लास कर दी क्लोज। तो ये हो गया आपका आंसर इस क्वेश्चन का। देखिए कितनी ईजिली इसका आंसर हो गया। बस आपको क्या करना है, जो चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं उनको फॉलो करके आपको यहाँ पे क्लास को बनाते चले जाना है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत आराम से आप इसको कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू का डी पार्ट। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू के डी पार्ट को। तो यहाँ पे क्या है, ये भी आपका क्लास के ऊपर क्वेश्चन दे रखा है और ये क्वेश्चन भी आपका फोर मार्क्स का है। एंड ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इजी है, आप इसको आराम से कर सकते हैं। इसमें क्या होंगे, इसके तीन चार क्वेश्चन दे रखे होते हैं, मतलब एक क्लास बनी हुई होती है और इससे रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन दे रखे होते हैं। तो उस, तो क्लास पे बेस ये क्वेश्चन हर साल आता है। ठीक है, तो इसमें देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे आपको बोला गया answer the question one two four based on the following, मतलब चार क्वेश्चन दे रखे हैं इसके ऊपर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन क्या दे रखा है हमारा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है हमारा, which type of inheritance out of the following is illustrated in the above example. मतलब जो एग्जाम्पल है इस एग्जाम्पल में आपका कौन सा इनहेरिटेंस हो रहा है, मतलब सिंगल इनहेरिटेंस है, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस है या मल्टीपल इनहेरिटेंस, तीनों में से आपको बताना है इसमें कौन सा इनहेरिटेंस हो रहा है। तो इनहेरिटेंस आप चेक करेंगे तो इनहेरिटेंस में क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे क्या है, हमारा टीचर नाम की क्लास है और टीचर नाम की क्लास के बाद में देखिए कोर्स नाम की क्लास है और यहाँ पे देखिए हमारी एक क्लास और है जिसका नाम है क्लास शेड्यूल। अब देखिए क्लास, क्लास शेड्यूल में दो क्लास इनहेरिट हो रही हैं, जो कि क्लास हमारी कोर्स वो भी इनहेरिट हो रही है और क्लास टीचर भी इनहेरिट हो रही है। ठीक है, तो ये दो क्लास इनहेरिट हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा मल्टीपल इनहेरिटेंस, क्योंकि एक ही क्लास में कई सारी क्लास इनहेरिट हो रही हैं, जब एक क्लास में एक से ज़्यादा क्लास इनहेरिट होती है तो उसको बोलते हैं मल्टीपल इनहेरिटेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा मल्टीपल इनहेरिटेंस। मल्टी लेवल होगा नहीं, क्योंकि मल्टी लेवल में क्या होता है, अगर एक क्लास में इनहेरिट हो रहा हो तो फिर उस क्लास से दूसरी क्लास में इनहेरिट हो रहा हो, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप क्लासेस में जा रहा हो तो उसको हम बोलते हैं मल्टी लेवल। और सिंगल इनहेरिटेंस मतलब दो क्लास हैं, एक क्लास से सिर्फ दूसरी क्लास में जा रहा है तो वहाँ पे सिंगल इनहेरिटेंस हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा मल्टीपल इनहेरिटेंस, क्योंकि एक ही क्लास में दो क्लासेस से इनहेरिट हो रहा है, मतलब मल्टीपल क्लासेस से सिंगल क्लास में इनहेरिट हो रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा मल्टीपल इनहेरिटेंस। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है आपको, देखिए write the name of all member function which are directly accessible by the member function view of class schedule. तो आपको बोला गया है व्यू फंक्शन जो है क्लास शेड्यूल का, उससे कौन कौन से जो हैं आपके मेंबर डायरेक्टली एक्सेसिबल होंगे। तो देखिए ये है हमारा व्यू फंक्शन जो कि हमारा क्लास शेड्यूल के अंदर, और ये मेंबर फंक्शन कौन कौन से डेटा मेंबर और मेंबर फंक्शन को डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है। तो चेक करते हैं इसमें। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, तो ये अपने क्लास के डेटा मेंबर और या मेंबर फंक्शन जितने भी होंगे उनको तो एक्सेस कर ही लेगा, चाहे वो प्राइवेट में हो चाहे पब्लिक में हो, तो वो सारे एक्सेस हो जाएंगे। मतलब कि ये स्टार्ट एक्सेस हो जाएगा और ये जितने डेटा मेंबर ये एक्सेस हो जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं क्लास कोर्स के अंदर। क्लास कोर्स के अंदर देखिए किस किसको एक्सेस करेगा, पब्लिक और प्रोटेक्टेड वाले सबको एक्सेस कर लेगा। तो पब्लिक में हमारे इनिशिएट इसको एक्सेस कर लेगा और डिस्प्ले है इसको एक्सेस कर लेगा, और प्रोटेक्टेड में टाइटल है तो ये भी एक्सेस हो जाएगा। अब बात करते हैं क्लास टीचर की, तो टीचर में कौन कौन से एक्सेस करेगा, टीचर में भी पब्लिक वाले सारे एक्सेस कर लेगा। तो, तो देखिए हमारे इस क्लास के अंदर पब्लिक सेक्शन में कौन कौन से हैं, एंटर, शो और हमारा यहाँ पे प्रोटेक्टेड में है नेम, तो ये भी एक्सेस हो जाएंगे और ये दोनों भी एक्सेस हो जाएंगे, ठीक है। ये सारे एक्सेस हो जाएंगे हमारे with the help of this member function of class schedule, मतलब this member function of class schedule, मतलब क्लास शेड्यूल के इस व्यू वाले मेंबर फंक्शन की हेल्प से ये सारे एक्सेस हो जाएंगे हमारे, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, मेंबर फंक्शन जब एक्सेस करें तो ये चीज़ का ध्यान रखना, इन वाले को एक्सेस मत कर लेना, ये शेड्यूल दे रखा है, ये कोर्स दे रखा है, ये कंस्ट्रक्टर है, इसको मत एक्सेस कर लेना क्योंकि ये एक्सेस नहीं होते हैं, इनको एक्सेस मत कर लेना, ठीक है। ये हमारा फंक्शन जरूर है लेकिन ये कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, उसी क्लास के नेम से बना हुआ है। देखिए आप जिस क्लास का उस क्लास के नेम से बना हुआ है आपका हर क्लास के अंदर, ठीक है। तो इसको एक्सेस मत करने बैठ जाना, ये गलत हो जाएगा, वरना आपका आंसर ये कंस्ट्रक्टर है, ये एक्सेस नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर देखिए इसका, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया हमारा, देखिए तो इसने देखिए अपने खुद की क्लास का स्टार्ट को एक्सेस कर लिया और इसके जो डेटा मेंबर थे उनको एक्सेस कर लिया। अब बात करते हैं इस वाले की, ठीक है। तो इस वाले में देखिए डिस्प्ले को एक्सेस कर लिया, इनिशिएट को एक्सेस कर लिया और टाइटल को एक्सेस कर लिया। और इस टीचर वाली क्लास में देखिए किसको करा है, एंटर को करा है, शो को करा है और नेम को एक्सेस कर लिया है, ठीक है। और ये जो व्यू है ये ऑप्शनल है, ये खुद को एक्सेस भी कर सकता है, लेकिन हम इसको नहीं लिखेंगे। अगर आप चाहो तो लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ये फंक्शन अपने आप को भी कॉल कर सकता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हो रहा है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा write the name of all members which are directly accessible by the object S of class schedule declared in the main function. मतलब मेन फंक्शन में जो देखिए ऑब्जेक्ट बनाया गया है एस, और ये कौन सी क्लास का है, शेड्यूल क्लास का ऑब्जेक्ट है, तो ये कौन कौन से मेंबर्स को डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है। तो अगर आप बात करते हैं इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से एक्सेस करने की, तो ऐसे केस में क्या होता है, जो भी आपकी क्लास पब्लिकली इनहेरिट हो रही है, उसके तो पब्लिक सेक्शन में जो होंगे मेंबर्स उनको एक्सेस कर लेगा, जो बट जो क्लास प्राइवेटली इनहेरिट हो रही होगी उसको किसी भी मेंबर को ये एक्सेस नहीं करेगा। तो ये पब्लिक सेक्शन वालों को एक्सेस करेगा तो अपनी क्लास के भी पब्लिक सेक्शन वालों को एक्सेस कर लेगा, मतलब स्टार्ट को करेगा एक्सेस और व्यू को करेगा। और देखिए क्लास कौन सी पब्लिकली इनहेरिट हो रही है, कोर्स, तो कोर्स क्लास पब्लिकली इनहेरिट हो रही है तो कोर्स क्लास के जो पब्लिक सेक्शन में मेंबर फंक्शन है उनको भी डायरेक्टली एक्सेस कर लेगा। तो ये इनिशिएट को करेगा और डिस्प्ले करेगा। और प्राइवेट क्लास के किसी भी मेंबर फंक्शन को ये डायरेक्टली एक्सेस नहीं करेगा कि ये जो है प्राइवेटली इनहेरिट हुई है यहाँ पे। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका व्यू स्टार्ट डिस्प्ले इनिशिएट। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला गया आपको what will be the order of execution of the constructor when the object S of class schedule is declared inside the main function. मतलब क्या ऑर्डर होगा एग्जीक्यूशन का कंस्ट्रक्टर का जब ये ऑब्जेक्ट जो है क्लास शेड्यूल का बनाया गया है। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे कि अगर क्लासेस इनहेरिट हो रही हैं किसी क्लास के अंदर और उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया जाता है, तो क्या होता है जो क्लासेस इनहेरिट हो रही हैं सबसे पहले उनके जो कंस्ट्रक्टर होंगे वो एग्जीक्यूट होंगे। और ऐसे केस में हम चेक करते हैं कौन सी क्लास पहले इनहेरिट हो रही है, तो, तो जो क्लास सबसे पहले इनहेरिट हो रही होगी उस क्लास का सबसे पहले कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होगा। तो सबसे पहले इनहेरिट हो रही है हमारी कोर्स, तो सबसे पहले चलेगा कोर्स क्लास का कंस्ट्रक्टर। ठीक है, कोर्स क्लास का कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होगा। और उसके बाद में इनहेरिट हो रही है हमारी टीचर क्लास, तो टीचर क्लास का कंस्ट्रक्टर हमारा एग्जीक्यूट होगा। और लास्ट में होगा इस क्लास का शेड्यूल क्लास का कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट, क्योंकि ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे कि किसी क्लास का हम ऑब्जेक्ट बना रहे हो और उस क्लास में और क्लास इनहेरिट हो रही है, तो जो क्लासेस इनहेरिट हो रही हैं उन, उन क्लास का कंस्ट्रक्टर पहले एग्जीक्यूट होता है और जिस सीक्वेंस में वो इनहेरिट हो रही है उसी सीक्वेंस में उनके कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट होंगे। पहले वो इनहेरिट हो रही है हमारी कोर्स क्लास, तो कोर्स क्लास का कंस्ट्रक्टर होगा, फिर इनहेरिट हो रही है टीचर क्लास, तो टीचर क्लास का इनहेरिट होगा, और लास्ट में होगा आपका जिस क्लास का ऑब्जेक्ट बना हुआ उस क्लास का कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूट। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कोर्स टीचर शेड्यूल।
तो ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर टू के डी पार्ट का आंसर।
तो ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर टू के डी पार्ट का। तो इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू के जितने भी पार्ट आते हैं आपके वो उन सबको डिस्कस कर लिया है, और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो सब डिस्कस कर चुके हैं हम। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो आप वीडियो को देख लीजिएगा दोबारा से, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर और अगर फिर भी क्लियर नहीं होता तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसको चेक कर लूंगा और आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। बाकी क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। That's it for this video, thanks for watching.